असलाम अलेकुम मैं हूँ आपकी होस्त जी अली और आज मैं आपको सुनाओंगी एक स्टोरी हमारी स्टोरी का नेम है लालज बुरी बला है हम अब अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं एक कुत्ता जंगल में रहता था लेकिन वो जंगली नहीं था ना कुत्ता कुछ शिकार करता था और नहीं कमाता था कुत्ता शेर का शिकार चोरी करके खाता था एक दिन शेर ने शिकार करा तो आदा खाना खाया और आदा छोड़ दिया कुत्ते ने वहां से एक गोश का टुकड़ा चोरी कर लिया कुत्ते ने एक गोश का टुकड़ा चोरी कर लिया कुत्ते ने सोचा कि वो किसी दरिया के पास बैठके अराम से खाना खाएगा एक दरिया के पास गया हुआ पर इतने सारे जानवर थे कि कुत्ता कन्फ्यूज हो गया कुट्ते ने सोचा कि मैं दर्या पार करके दूसरे दर्या के किनारे की तरफ जाके खा लूँगा क्यूंकि वहाँ पे कोई भी जानवर नहीं था जब कुट्ता दर्या पार करने लगा तो उसने अपना फलैक्षन यानि अपना साया दर्या के पानी के अंदर देखा कुट्टे को क्या पताता कि वो उसका साया है कुट्टे के दिमाग में लालच आई और कुट्टे ने सोचा कि भी इस दूसरे कुट्टे से भी गोश का टुकड़ा चुरा लूँगा और मेरे पास दो-दो गोश के टुकड़े हो जाएंगे जब कुत्ते ने अपने साई के उप़ा जबटा मारा तो उसके जो मूँ में था गोश्का टुकड़ा वो भी दरिया के अंदर गिर गया बच्चो इस कहानी का मकसाद था लालच जो के बुरी बला है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि कभी भी लालच ना करें क्योंकि लालच का इंजाम कहीं कल ना हो उस वक्त ना हो लेकिन बाद में तो होता ही है अच्छा बच्चो इजादत चाती हूँ मैं आपसे अपने अगले पोग्राम तक इजादत दीजिए अपनी मिस्वान जियो अली को अल्ला हाफिस बच्चो क्या आपने 99 News चैनल को सब्सक्राइब किया नहीं किया तो अभी कर दें जिन्दगी के सब्राइब 99 News चैनल के साथ को अरिया जादत